नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। रेलवे में नई भर्ती 2023 के बारे में आज की वीडियो में कंप्लीट डिटेल से आप लोगों को बताने वाला हूं। दोस्तों, जब से आप सभी को तो पता है अभी एक ट्रेन हादसा हुई थी, इसके बाद से थोड़ा सा रेलवे अपना स्पीड बढ़ाया है। जैसे कि ग्रुप डी का ज्वाइनिंग नहीं हो रहा था कोलकाता पैनल का, ठीक है, कोलकाता का यानी कि वेस्ट बंगाल में जो डिवीजन है उधर का ज्वाइनिंग नहीं हो रहा था, ठीक है। तो उसके बाद से दोस्तों, उसके बाद से उन्होंने प्रक्रिया तेज कर दी, अभी सभी का कॉल लेटर आ गया है, ठीक है। तो इसी कारणवश इसके बाद, और उसका कारण ये बोला गया है कि रेलवे में स्टाफ कम है जिसकी वजह से हादसा हुआ है, मतलब सब आदमी के मन में यही उपाय आ गया, मतलब यही सोच आ गया। तो इसके बाद से दोस्तों भर्ती प्रक्रिया में फास्ट लगी। तो ये जो प्रक्रिया है, जैसे ग्रुप डी का ज्वाइनिंग हो जाएगा अभी 2019 वाली भर्ती का, उसके बाद से ये मिशन मोड के थ्रू 1.5 लाख तो पहले से बोल दिया था, इससे भी ज्यादा भर्ती आने वाली है। और किस किस पद में भर्ती आने वाली है, क्या क्वालिफिकेशन है, आज के वीडियो में यही सब बातें बताने वाला हूं। एक चीज आप लोगों को बता दूं दोस्तों, ये जो रिटन एग्जाम रेलवे के एग्जाम में फिजिकल आप आसानी से पास कर लोगे, सिंपल बोल रहा हूं, आपको रिटन एग्जाम निकालना है, ठीक है, रिटन एग्जाम जरूरी होता है। तो रिटन एग्जाम अगर आप निकाल लिए ना रेलवे में, तो फिजिकल ऐसे ही निकल जाएगा आपका, मैं सिंपल बता रहा हूं, ठीक है। तो अभी से आप अगर रिटन एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपका 100% सिलेक्शन तय है। तो कौन-कौन सा पोस्ट में भर्ती आने वाली है और क्या-क्या बुक लगेगा उसके तैयारी करने के लिए, आज के वीडियो में इसी माध्यम से इसीलिए मैं बताने वाला हूं, ताकि आप सब अभी से तैयारी रखें और जब भर्ती आए तो उसमें आप फॉर्म अप्लाई करके जरूर अपना पोस्ट एक और रिजर्व कर ले। क्योंकि दोस्तों रेलवे में हर किसी का सपना होता है जाने का, सिंपल सी बता रहा हूँ, चाहे वो गरीब घर का हो अमीर घर का हो, रेलवे एक ऐसा विभाग है जहाँ पे हर किसी का सपना है, इतना अच्छा वो सुविधा दे देती है अपने एम्प्लॉय को, इसके लिए दोस्तों। तो चलिए आज की भर्ती में इसी रेलवे भर्ती नया 2023 के बारे में बताने वाला हूँ। इसमें दोस्तों आपका 10th पास भर्ती के बारे में पहले बताने वाला हूँ। जो 10th पास आता है तो 10th पास ओनली में दो भर्ती आता है, एक तो ग्रुप डी आता है, ठीक है, ग्रुप डी ओनली 10वीं पास है, उसके बाद आता है एक RPF CONSTABLE, ठीक है। तो ये दोनों का भी भर्ती आने वाली है। ग्रुप डी में तो आप सभी को पता है भैया 1 लाख पार ही आने वाले हैं, 1 लाख नहीं तो 70-80 हजार तो डेफिनेटली पार आएगा सभी जोन मिला करके, ठीक है। तो इसमें आपका चयन का चांस ज्यादा है। इस बार तो 45-46 नंबर में हुआ है ग्रुप डी में, आप सभी को पता है। तो अगर आप अभी से तैयारी करते हैं ना तो इस 45-46 नंबर के लायक आप बन जाएंगे। आप 70 से 80 नंबर भी स्कोर कर सकते हैं अगर अभी से आप तैयार रहेंगे, प्रिपेयर रहेंगे, तो आपका एक पोस्ट जरूर रिजर्व रहेगा।
दूसरी बात, RPF CONSTABLE और एसआई का, इसका भर्ती भी आने वाली है। तो RPF CONSTABLE एन एसआई का लगभग दस हजार, दस हजार पद पे भर्ती आने वाली है, जिसमें दोस्तों 50% महिलाओं के लिए रिजर्व रहेगी। और एक चीज और आप लोगों को बता दूं, ये जो 50% रिजर्व रहेगी, लेकिन अगर आप इसमें रिटन एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं, और इसका मेन जो है वो रिटन एग्जाम ही है, रिटन एग्जाम के आधार पर ही आपका मेरिट बनेगा और आपको सिर्फ फिजिकल पास करना है। कोई इसमें आप जल्दी फा-, निकालेंगे तो ज़्यादा नंबर ऐसा नहीं है, आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है, बाकी आपका मेरिट लिस्ट से ही होगा चयन। तो आज की वीडियो में मैं इसी बताने वाला हूं कि कौन सा बुक लगेगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों सबसे बेस्ट बुक जो है ना, चक्षु पब्लिकेशन का RPF CONSTABLE की बुक, आप लोगों को बता दूं ये 100% सिलेबस के अकॉर्डिंग है। और एक चीज़ और आप लोगों को बता दूं, इसमें 2500 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, जिसमें 5 आपको सॉल्वर्ड पेपर मिलेगा दोस्तों। आपको बता दूं 5 सॉल्वर्ड पेपर जो दोस्तों आप लोगों को पिछले आरपीएफ जो 2013 तक आई है ना भर्ती, वहाँ से लेकर के 2013 से लेकर के 2019 तक का आपको क्वेश्चन पेपर सॉल्वर्ड पेपर मिल जाएगा और 20 आपको नई प्रैक्टिस सेट मिलेगा दोस्तों। एक चीज़ आपको बता दूं, ये जो बुक है ना, आपका जो क्वेश्चन हल करने का स्पीड आपको बढ़ा देगी। और आप लोगों को बता दूं, एक चीज़ बता दूं दोस्तों, अगर आप अभी से तैयारी करेंगे ना RPF CONSTABLE का, तो आप लोगों को बता दूं ये जो है ना, अगर आप रिटर्न एग्जाम निकाल लेते हैं ना तो फिजिकल आपका आसानी से निकल जाएगा दोस्तों, ठीक है। इसमें रिटर्न एग्जाम मेन होता है रेलवे के भर्ती में। और अगर आपको क्वालिफाई करना है तो एक बार ये बुक अपने नज़दीकी, आ, बुक स्टोर से या फिर आप लोग इसको AMAZON या FLIPKART में आप वहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं दोस्तों। और ये जो बुक है ना, सबसे बेस्ट बुक है, मैं एक बार फिर से आप लोगों को बता दे रहा हूँ दोस्तों, आप ज़रूर इसको ऑर्डर कर लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों एक और विभाग है जो 12th पास वाले भी भर सकते हैं। इसमें technician के पद होता है ना, उसको 12th पास पीसीएम वाले डालते हैं। लेकिन अगर आप आईटीआई किए हैं तो आप असिस्टेंट लोको पायलट यानी कि एएलपी और technician दोनों में अप्लाई कर सकते हैं, टेंथ प्लस आईटीआई। तो ये सिंपल सबसे बढ़िया भर्ती है। ये लगभग आप लोगों का 45,000 भर्ती आने वाली है। तो अभी से अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं ना इस पोस्ट में, तो आपको बता दूं, अगर आप, अगर आप लूसेंट का बुक को अभी से पढ़ना चालू कर देते हैं ना, तो आप 100% इसमें क्वालिफाई कर लेंगे। हाँ, इसमें दो पेपर होता है, एक होता है क्वालिफाई के लिए, दूसरा मेरिट के लिए। तो पहला पेपर का कोई टेंशन नहीं है, निकाल लोगे। सेकेंड पेपर में दो होता है, अगर आप आईटीआई से हैं तो एक ट्रेड टेस्ट होगा, ठीक है, एक ट्रेड टेस्ट होगा और एक नॉर्मल जिसमें एप्टीट्यूड वगैरह होता है, ये सब टेस्ट होगा। तो आसानी से आपको अगर निकालना है तो अभी से आप पढ़ाई शुरू कर दीजिए दोस्तों, ठीक है। और जैसे ही कुछ बेस्ट बुक मैं आप लोगों को हमेशा बताता रहूंगा इस भर्ती के बारे में, ठीक है।
एक चीज और बता दूं, alp technician के बाद एक सुनने में आ रहा है कि टीटीई यानी कि ट्रैवलिंग टिकट एग्जामिनेशन, ऐसी कुछ होता है इसका फुल फॉर्म। तो टीटीई जो टिकट चेक करता है ना भैया, उनका भर्ती भी आने वाली, ऐसा सुनाई पड़ रहा है। अब इसका ऑफिशियली डिटेल्स नहीं आया है, लेकिन ये जो तीन पोस्ट है, alp technician और CONSTABLE एंड SI, ठीक है, आरपीएफ का और ग्रुप डी का, ये 100% आने वाली, इसी साल आएगी, ठीक है। तो टीटीई का लगभग 7,700 कुछ पोस्ट खाली है, तो इसमें आप लोगों का भर्ती आने ही वाली है, ठीक है। तो मतलब अगर आई तो इसके लिए ये नहीं सोचना है। देखिए आप लोगों को एक चीज मैं बोल दूं दोस्तों, अगर आप अभी से प्रिपेयर होते हैं ना तो आप 100% क्वालिफाई कर लेंगे। लेकिन अगर आप सोचेंगे साला 5 दिन 6 दिन बचेगा तब मैं पढ़ाई करूंगा, तो आप नहीं कर पाएंगे। सिंपल से मैं बता रहा हूं। तो अभी से अगर आप प्रिपेयर होंगे तो 100% कर लेंगे। एक चीज और बता दूं, इस भर्ती में ना फीस की बात करता हूं दोस्तों, फीस तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस 500 रुपये लगता है, एससी एसटी फीमेल और जो विकलांग कैटेगरी कैंडिडेट है उनका 250 रुपये लगता है। ये सभी में, चाहे आप ग्रुप डी की वैकेंसी हो, RPF CONSTABLE का हो, या फिर alp technician का हो, या फिर टीटीई का नई भर्ती हो, ये सभी में। और एक भर्ती का बताना भूल गया, वो जेई हो गया, यानी कि जूनियर इंजीनियर, इसका भी भर्ती आएगा। तो आप लोग घबराइए नहीं, जरूर एक बार इसमें फॉर्म फिल करके एग्जाम दिला के देखिए, क्या पता एक पोस्ट आपके लिए रिजर्व हो। मैं चाहता हूं ना दोस्तों, हर एक बच्चा को हर एक सरकारी नौकरी की जानकारी रहे, कैसे तैयारी करना है। मेरा यही एम है कि आप सभी को एक मार्गदर्शन देके आप लोगों को किसी न किसी पोस्ट में ज्वाइन कराना, ठीक है दोस्तों। देखिए आप सोचेंगे ना बिना मेहनत के होगा तो नहीं होगा, आप मेहनत तो करके देखें। अगर आज से, आज से ही अगर आप रोज दो-दो पेज पढ़ेंगे ना तो इतना मोटा मोटा बुक, इतना मोटा मोटा बुक, 5-6 बुक को पूरा कवर कर लेंगे, सिर्फ रिवीजन का आपका काम रहेगा। कैसे आप नहीं पास होगे ये हम देख लेंगे। अगर आज से आप तैयारी करते हैं, आप काम भी करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, काम भी करने जाते हो ना तो आधा घंटा निकाल के 2 पेज भी पढ़ लोगे ना तो कितना भी बुक खत्म हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये बात आप जान लीजिए, आज से ये तैयारी में लग जाइए, आपका 100% चयन होगा, ठीक है दोस्तों। अब फीस की बात हो गया, टोटल पद 1.5 लाख मिशन मोड के थ्रू तो ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया हूं, लेकिन इससे ज्यादा भर्ती आएगी, क्योंकि ग्रुप डी की जब भी वैकेंसी आता है 65,000 से नीचे नहीं आएगा, क्योंकि इतना जोन ही है यार, उसमें अगर 2000 3000 पोस्ट नहीं आया तो फिर क्या मतलब का पोस्ट दे रहा है, 100-200 थोड़ी ना देगा। ऑल इंडिया बेसिस भर्ती है और सभी पूरा ऑल इंडिया के कैंडिडेट को इस भर्ती का इंतजार रहता है, ठीक है। तो आप लोगों का जरूर होगा, आप लोग अभी से तैयारी कर लीजिए और मैं जो बुक बताया हूं आप लोग जरूर एक बार पढ़ लीजिएगा। रेलवे का कुछ कुछ भी एग्जाम हो, ठीक है, मैथ्स के लिए स्पीडी का, ठीक है, स्पीडी का सबसे बेस्ट रहता है। और दूसरा हो गया लूसेंट का पढ़ लो, ठीक है। और करंट अफेयर के लिए तो आप डेली पेपर पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है, आपका आ जाएगा। देखिए करंट अफेयर में क्या है, टेनिस का चार होता है ग्रैंड स्लैम, तो वो आपका एक ना एक क्वेश्चन आएगा ही भैया, उसको पढ़ लीजिए। नियरेस्ट क्रिकेट हो गया, कौन जीता क्या हारा क्रिकेट गेम में, उसको पढ़ लो, ठीक है। और उसके बाद हो गया टेनिस का हो गया, क्रिकेट का हो गया, फुटबॉल वर्ल्ड कप हो गया, ओलंपिक हो गया, इंडिया से कौन मेडल जीत के लेके आया ये देख लो। ये सब जरूर देखो, आपका जरूर इसमें से एक क्वेश्चन आना तय है, ठीक है। नोबेल पुरस्कार देख लो, यही सब तो आता है, और क्या आएगा यार, ठीक है। यही सब आप एक बार पढ़ के जाइए, आपका हंड्रेड परसेंट होगा। एक काम जरूर कीजिएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, आपका एक लाइक हमें मोटिवेशन देता है, ताकि आपको नई नई भर्तियों की जानकारी हमेशा देते रहे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई गवर्नमेंट जॉब, नई सरकारी नौकरी के जानकारी के साथ, नई नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।